नमस्कार साथियों, वंदे मातरम। बात करेंगे दोस्तों चिकित्सा विभाग की आठ बड़ी भर्तियों को लेकर के इस वीडियो में काफ़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे क्या कुछ कहना है अनुराग नेहरा जी का, और इसी के अलावा दोस्तों ओबीसी सहित एससी एसटी वर्ग के ज़्यादा अंक वाले अभ्यर्थी जो है अंतिम वरीयता सूची यानी जो प्रोविजनल लिस्ट है उसमें शामिल नहीं किए गए हैं। तो अदालत ने मामले की सुनवाई करते हुए सरकार से जो है और चिकित्सा विभाग से जो है जवाब मांगा है। ज़्यादा अंक वालों ने काफ़ी कमियां जो है देखने को मिली है। और इसी के अलावा nursing officer bharti की रोक को लेकर के भी तो काफ़ी आपके मन में सवाल जवाब है, तो बताना चाहेंगे रोक नहीं लगी है, केवल अब जो है आपकी जो फाइनल लिस्ट है जो आएगी उसको लेकर के क्या कुछ अपडेट है। कोर्ट की सात आठ दिन की छुट्टियां है, तो इस कारण से जो है चार नवंबर की जो है डेट भी आपको मिल चुकी है, स्टे भी हट जाएगा और जो है आपकी फाइनल जो है लिस्ट भी जो है समय पर जारी होगी। काफ़ी अभ्यर्थी जो है गलती खुद करते हैं और भुगतना किसी और को पड़ता है, तो इसी को लेकर के इस वीडियो में चर्चा करेंगे और फार्मासिस्ट भाइयों को लेकर के भी इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हो क्या कुछ कहना है अनुराग नेहरा जी का, और इन्होंने इन भर्तियों को जो है पूरा करवाने में जो है काफ़ी संघर्ष किया है। इसी को लेकर के आप देख सकते हो इनका क्या कुछ कहना है। सबसे पहले आप देख सकते हो nursing officer vacancy में जोधपुर हाईकोर्ट का जो ये मामला है, जितेंद्र छगानी बनाव स्वास्थ्य विभाग, यानी ये शख्स है जितेंद्र छगानी जो anm से लगे हुए हैं, वर्तमान कार्यरत शहरी प्राथमिकता स्वास्थ्य केंद्र विवेक नगर नागौर में है, जिनके अनुभव तीन वर्ष चार माह पाँच दिन का है। फिर भी नो वेके एनो वैकेंसी में इनको तीस बोनस अंक नहीं मिले, जिसके कारण, जिसका कारण था नागौर सीएमएचओ। नागौर सीएमएचओ ने 2022 nursing वैकेंसी के अनुभव प्रमाण पत्र के फॉर्मेट में इनका अनुभव प्रमाण पत्र बनाकर दे देना, जो कि पुराना फॉर्मेट होने के कारण इस भर्ती में इनको बोनस तीस नंबर नहीं मिला, जो कि उनकी गलती नहीं थी, यह नागौर सीएमएचओ की गलती थी। इनको पुराने फॉर्मेट में ही अनुभव प्रमाण पत्र बना करके दे दिया, जिसमें आठ नंबर का जो पॉइंट था नहीं था, इसलिए इस वैकेंसी में इनको बोनस अंक नहीं मिला। लेकिन इस केस से किसी भी भाई या बहन को घबराने की ज़रूरत नहीं है। नागौर सीएमएचओ से जितने भी पुराने फॉर्मेट में अनुभव प्रमाण पत्र बने हैं उन सब को विभाग बोनस अंक देगा कोर्ट से मामला जल्दी क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों ये मामला था नागौर सीएमएचओ का, जिसमें क्या है कि पुराने फॉर्मेट में जो आठ नंबर का जो कॉलम था वो था ही नहीं, तो इसके कारण जो है इनको बोनस अंक का लाभ नहीं मिल मिल पाया। तो इस इन्होंने जो है कोर्ट का सहारा लिया। तो इसीलिए जो है अब जो है नागौर सीएमएचओ के द्वारा जितने भी पुराने फॉर्मेट में जो अनुभव प्रमाण पत्र बनवाए गए थे उन सभी को जो है मंगवाया गया है और उनको बोनस अंक दिया जाएगा। उन भाई और बहनों को घबराने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, उनको बोनस अंक मिलेगा, फाइनल लिस्ट में उनका चयन भी होगा। तो ये मामला था, इसके कारण जो है nursing officer bharti में जो है ये आप देख सकते हो, जोधपुर हाईकोर्ट के nursing officer bharti रोक के आदेश को लेकर चिंता करने की कोई बात नहीं है। एक सिंगल अभ्यर्थी की याचिका जो 4 नवंबर को विभाग जवाब देगा। कोर्ट की दशहरा पर्व की छुट्टियों की वजह से 4 नवंबर अगली डेट मिली है। चिंता ना करो, कोई भी मामूली सी बात है ये, सबको आचार संहिता बाद जो है आप सभी को जो है नियुक्ति मिल जाएगी। एक अभ्यर्थी यानी गलती करे कोई, भुगते कोई और परिणाम किसी और को जो है वहन करना पड़ रहा है। इसी को लेकर के जो है ये आप देख सकते हो, दैनिक भास्कर ने ये मामला उठाया है जयपुर से। आप देख सकते हो nursing officer bharti अंतिम वरीयता सूची में ज़्यादा अंक वाले शामिल क्यों नहीं, हाईकोर्ट ने जो है सरकार से जवाब मांगा है। ओबीसी एससी एसटी वर्ग के ज़्यादा अंक वाले से काफ़ी अभ्यर्थी है जो अंतिम यानी जो प्रोविजनल जो लिस्ट जारी की गई है उनमें उनको शामिल नहीं किया गया है, कम अंक वालों को शामिल किया जा रहा है। तो इसको लेकर के उन्होंने कोर्ट का सहारा लिया और कोर्ट जो है भाई साहब सरकार व चिकित्सा विभाग से जो है जवाब मांग रही है। तो इसी को लेकर के आप देख सकते हो हाईकोर्ट ने 8,700 पदों की nursing officer bharti 2023 में ओबीसी सहित एससी एसटी वर्ग के ज़्यादा अंक वाले अभ्यर्थियों को अंतिम वरीयता सूची में शामिल नहीं करने पर प्रमुख चिकित्सा सचिव व चिकित्सा निदेशक सहित जवाब देने के लिए कहा। अदालत ने पूछा कि अंतिम वरीयता सूची में ज़्यादा अंक वालों की जगह कम अंक वाले चयन क्यों किए गए। वहीं याचिका की कॉपी एलजी को दिलवाई है। जस्टिस सुजय सुदेल बंसल ने निदेशक गिरिराज व अन्य की याचिका पर जवाब दिया। अधिवक्ता प्रदीप सिंह निवाणा ने बताया कि nursing officer bharti की अंतिम वरीयता सूची सात नौ अक्टूबर को जारी की, लेकिन इसमें प्रार्थी ओबीसी व एससी एसटी वर्ग के अभ्यर्थियों को शामिल नहीं किया गया, जिनके ज़्यादा अंक थे, वहीं उनसे कम मेरिट वाले अभ्यर्थियों को शामिल कर लिया गया।
बोनस अंक देने में राज्य सरकार अपने संशोधित आदेश का पालन नहीं कर रही। राज्य सरकार ने अभ्यर्थियों को बोनस अंक के लिए अनुभव प्रमाण पत्र एक महीने में 26 दिन के हिसाब से जारी किए हैं, जबकि जो संशोधित आदेश जारी किए गए थे उनमें 30 दिन से जारी करने के लिए था लिए था। ऐसे अनुभव प्रमाण पत्र जारी करने से प्रार्थियों की वरीयता भी प्रभावित हो रही है, इसलिए प्रार्थियों को अंतिम वरीयता सूची में शामिल करवाया जाए और अनुभव प्रमाण पत्र एक महीने यानी 30 दिन माना जाए। अदालत ने मामले की सुनवाई करते हुए राज्य सरकार व चिकित्सा विभाग से जवाब मांगा है। तो दोस्तों जो है इस मामले की भी कोई आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। जिनका ज़्यादा अंक था उनको जो है फाइनल लिस्ट में जो है शामिल कर लिया जाएगा। तो ये कोई, ये देखिए ये मामला फिर है, कोर्ट को रोक नोटिस जारी कर जवाब मांगा, nursing_officer bharti 2023, ये वही मामला है दोस्तों। ये सभी मीडिया में ये खबरें पहुंच गई है, इसलिए काफ़ी अभ्यर्थी जो है चिंतित थे, तो उनको बताना चाहेंगे चिंता करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। विभाग और सरकार के पास सब कुछ जवाब क्लियर है और जो है आपकी आचार संहिता के बाद ही जो है आपको नियुक्ति मिल पाएगी। और इसी को लेकर के आप देख सकते हो हर खबर पत्रिका हो, चाहे दैनिक भास्कर हो, चाहे कोई सा भी जो है न्यूज़पेपर हो, सब में ये जो है भरा भर भर के जो है भरा हुआ है। और इसमें जो है हम आपको बताना चाहेंगे कि और इसमें जो है जो आठवां जो पॉइंट था आपका, जो आपका आठवां जो पॉइंट था, इसका निस्तारण जवाब विभाग बना चुका है, चिंता ना करें। यह कोर्ट केस केवल बिल्कुल सही था, इसमें बच्चों की गलती नहीं, जो है विभाग जो है सी एम एच ओ है उनकी गलती थी, इसके कारण ये मामला चला गया था। और सुरेश जी और नवल जी ने मंगलवार को इसका निस्तारण भी कर दिया था और ये जो है मामला क्लियर हो जाएगा। यही मामला जो है BIG BREAKING NEWS जो फर्स्ट इंडिया न्यूज़ में है जो छप गया है, आप देख सकते हो सभी मीडिया में वायरल हो रहा था। इसी कारण जो है हमें काफ़ी जो है कमेंट्स देखने को मिले, तो उन सभी भाइयों को बताना चाहूँगा आप चिंता ना करें, ये मामले जो है जैसे जैसे भर्ती लंबी प्रोसेस के दौरान गुजरेगी तो ये कोर्ट कचहरी के मामले चलते रहेंगे बस। लेकिन फाइनल बात यह है आपको आचार संहिता के बाद ही आपको नियुक्ति मिल पाएगी और आपकी जो भर्तियों की जो कार्य है वो आचार संहिता के दौरान जो है चलते रहेंगे। काफ़ी न्यूज़ चैनल वाले का क्या कुछ भी आपको जानकारी दे, लेकिन आपको नियुक्ति आचार संहिता के बाद ही मिलेगी और भर्तियाँ प्रक्रियाधीन रहेगी।
तो आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये कुछ काफ़ी कुछ जानकारियाँ थी तो हमने आपको वीडियो के माध्यम से साझा की है। फिर भी अगर आपकी कोई भी समस्या है तो आप हमें नीचे कमेंट्स कर सकते हो, हम आपके कमेंट्स का रिप्लाई अवश्य करेंगे। इसके अलावा फार्मासिस्ट भाइयों को लेकर के बताना चाहेंगे, आपकी भी भर्ती समय पे पूरी होगी, चाहे थोड़ा सा समय लगे, लेकिन आपकी भी भर्ती पूरी होगी। फाइनल बात क्लियर, सबके सवाल क्लियर हो चुके हैं। चैनल से जुड़े रहिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।